इस कोरोना काल में हमारे देश की सिक्षा विवस्था किस कदर गर्थ में चली गई ये तो हमने खूब देखा लेकिन जब राज्य सरकार और केंद्र सरकार ये फैसला लेती है कि अब स्कूल्स खुलेंगे उसके बावजुद भी सरकारी स्कूलों की विवस्था देख आप सर पीट लेंगे दरसल कोरोरा महामारी को लेकर राज्य सरकार द्वारा लागू की गई पाबंदियों में साथ फरवरी से ढील दिये जाने की बात कही गई थी बिहार में सभी स्कूल और कॉलेजिस को 50 प्रतीशत की उपस्तिती के साथ सोमवार को खोल दिया गया है लेकिन रजौली प्रकंड से एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जहाँ सिख्षकों की लापरवाही देखी गई दरसल रजौली प्रकंड के सिख्षकों की लापरवाही का आलम ये रहा कि कोरोنا पाबंदियों में धील के बावजुत पहले दिन किसी भी विद्याले के सिख्षकों ने विद्याले को खोलना उचित भी नहीं समझा जब हमारे समबाद दादा रिशब कुमार ने इसकी पड़ताल की तो चटकारी के कई विद्याले बंद भी ले और विद्याले के H.M. नियधारित समय से पहले ही विद्याले को बंद करके फरार हो गए एक तरफ कोरोना महामारी की माड से चौपट हो चुकी सिक्षा का दंस झेल रहे बच्चों की उमीद को तोड़ने और जंगली छेत्र की विद्याले के सिक्षकों ने यहां की बच्चों की अगर माने तो यहां पोशन आहार मिलना तो दूर की बात है उन्हें प्रात्मी सिक्षा भी ढंग से नसीब नहीं हो रही है विद्याले के सिक्षक महिने में एक या दो बार आकर विद्याले का कोरम पूरा कर लेते हैं हाजरी बना कर वहां से निकल लेते हैं रजौली से रिशब कुमार की रिपोर्ट तो पींटु जी जो है वह वो साइंस के टीचर है मैज के टीचर है हो भी महेंदर कुमार करें इसे जाते हैं चली को आते हैं नाम को सबस्क्राइब만 से जो डिसरा न teachers बुगहें गें काahu झाल